हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। ग्लोबल टेंशन बढ़ता है या बढ़ाया जाता है, इस चीज़ के ऊपर हम डिबेट कर सकते हैं, लेकिन शायद इसके ऊपर कोई डिबेट नहीं है कि अगर कहीं पे भी वॉर या कॉन्फ्लिक्ट होता है तो वो सब सिचुएशन काफ़ी अच्छा होता है डिफेंस फर्म्स के लिए। उनको एक मौका मिलता है जहां पे वो बढ़ चढ़कर अपने वेपन्स को बेचते हैं। किसी भी देश के पास जितने एडवांस वेपन्स होते हैं उसका मेंटेनेंस कॉस्ट भी उतना ही अधिक होता है। बीते कुछ सालों में जिस तरीके से ग्लोबल टेंशन दोबारा बढ़ा है, ये एक बहुत ही बड़ा मार्केट को जनरेट कर रहा है जहां पे डिफेंस इक्विपमेंट को मेंटेन, Repair और Overhaul किया जाए। वहीं पे बहुत सारे एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि भारत एक परफेक्ट देश है जो कि अगर अपने स्किल डेवलपमेंट के ऊपर काम करे तो वो मेंटेनेंस, Repair और Overhaul में एक ग्लोबल हब की तरह उभर सकता है। क्या है ये पूरा मामला और मैं क्या कहने का प्रयास कर रहा हूं, इसको समझते हैं इस वीडियो में। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। नॉर्मली हमारे पास बाइक होते हैं, कार होते हैं जिसको कि हम टाइमली सर्विसिंग कराते हैं। तो अगर हम किसी भी कार या बाइक को टाइमली सर्विसिंग कराते हैं तो जो उसका इफेक्टिवनेस होता है वो बढ़ जाता है और साथ में उसके जो लाइफ स्पैन होते हैं वो भी काफी बढ़ जाते हैं। और बहुत बार ऐसा भी देखा गया है कि जो लोकल मैकेनिक होते हैं हम उनके पास जाना प्रेफर करते हैं as compare to authorise dealer. उसके पीछे का वजह यह होता है कि जो लोकल मैकेनिक होते हैं, एक उनका काम अच्छा होता है, प्लस वो कम कीमत वसूलते हैं। ऐसा ही कुछ देखा जाता है ऑलमोस्ट सभी sector में, सभी फील्ड में। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें डिफेंस फील्ड के बारे में तो यूएस के लगभग 700 से भी अधिक मिलिट्री बेसेस हैं ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड। अब जहां जहां पे यूएस का मिलिट्री बेसेस होंगे वहां वहां पे डिफेंस इक्विपमेंट्स को मेंटेन करने के लिए स्टाफ होंगे, मैकेनिक होंगे, और ये कहीं से भी पॉसिबल नहीं है किसी भी देश के लिए कि वो 100% अपने स्टाफ को उस देश में जाके प्लेस करें। तो यहाँ पे अगर भारत इस मेंटेनेंस, Repair और Overhaul का एक अच्छे तरीके से भारत में स्किल डेवलपमेंट करता है और किसी भी तरीके से इनिशियली एक दो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को भारत में कन्विंस करके सिर्फ और सिर्फ मेंटेनेंस, Repair और Overhaul sector को लाता है, तो इससे जो अलग-अलग डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज रहेंगे उनको भी कॉन्फिडेंस मिलेगा कि वो भारत में आके अपने मेंटेनेंस को या मेंटेनेंस यूनिट को सेटअप करें। हालांकि ये चीज जितना सुनने में आसान है उतना इसे इंप्लीमेंट करना मुश्किल है, क्योंकि टेक्नोलॉजी जितना कॉम्प्लिकेटेड होता है उतना ही ज्यादा उसे सीखना और सिखाना होता है। और कितनी बार क्या होता है कि भारत क्योंकि एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, इसलिए अगर कोई सरकार एक आज प्लान लेके आते हैं और कल को अगर वो सरकार सत्ता में नहीं रहते हैं तो चांसेस काफी हाई होता है कि उनके जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उसको आने वाला सरकार कैंसिल कर दें। तो इससे भी क्या होता है कि जो कंपनीज होते हैं वो थोड़े से अंडर कॉन्फिडेंट होते हैं आपके देश में आके इन्वेस्टमेंट करने के लिए। जैसा कि हम सभी को पता है कि अगर हम किसी भी चीज का टाइमली मेंटेनेंस और उसको Repair करेंगे तो इस चीज का जो इफेक्टिवनेस है वो बढ़ जाएगा। और अगर कोई भी देश नए नए वेपन्स अगर खरीदता रहे और अगर उस चीज को टाइमली अपडेट या Repair ना करे तो कोई बेनिफिट नहीं होता है। और कितनी बार ये भी होता है कि भले आपके पास जो वेपन्स रहे वो कुछ साल पुराना रहे या उतना एडवांस ना रहे, लेकिन फिर भी अगर आप उस वेपन का इस्तेमाल अच्छे से करना सीख जाते हैं या जान जाते हैं तो रियल वॉर लाइक सिचुएशन में भले वो वेपन पुराना रहे, लेकिन वो कितनी बार मोस्ट एडवांस सिस्टम के ऊपर भारी पड़ जाता है। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के इनिशिएटिव का, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दो चीज़ों के ऊपर फोकस करते हैं। एक तो सबसे पहला होता है कि किसी भी तरीके से हम इंडिजियस प्रोडक्शन करें, यानी कि 100% हम खुद के ऊपर डिपेंडेंट रहें। और दूसरा होता है कि हम दूसरे कंपनीज को भारत में इन्वाइट करें, जहां पे हम ये कोशिश करें कि कम से कम जो उसमें 50% जो स्टाफ रहेंगे वो हमारे रहेंगे, ताकि हमारे स्टाफ को फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस गेन हो उतने एडवांस और कॉम्प्लिकेटेड टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करने के लिए। वहीं पे कितना बार ऐसा भी देखा गया है कि देश नए नए वेपन्स खरीदने से बचते हैं, क्योंकि हर देश के पास अपने कुछ खर्चे होते हैं, तो इसलिए भी वो कोशिश करते हैं कि उसका जो Repair और मेंटेनेंस रहे वो टाइमली हो। तो यहाँ पे भी कोई भी देश अपने सामान को वहीं पे Repair या मेंटेन करना या करवाना चाहेगा जिस देश के पास अच्छे स्किल्ड मैकेनिक रहें या लेबर रहें। तो इस चीज़ को भी हम समझ सकते हैं कि, कि अगर भारत या हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट अगर इन सब चीज़ों के ऊपर बढ़ चढ़कर फोकस करेंगे तो यहाँ से भी हम काफ़ी अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं और जो ग्लोबल प्रेजेंस होगा भारत का in terms of defence equipment के मेंटेनेंस का वो भी काफ़ी बढ़ेगा। ये हमारे सामने मई 2024 का आर्टिकल है, जहां पे ये बताया जा रहा है कि इंडियन आर्मी अपने Repair फैसिलिटीज को स्टैब्लिश किए हैं चाइना बॉर्डर के पास। अब चाइना बॉर्डर के पास क्यों? क्योंकि आज के डेट में हमारे लिए जो सबसे बड़ा थ्रेट है वो पाकिस्तान नहीं है, वो बल्कि चाइना है। और अगर हमारा Repair फैसिलिटीज चाइना बॉर्डर के आसपास नहीं रहेगा और किसी और लोकेशन पे रहेगा तो इसका मतलब ये होता है कि जो टाइम ट्रैवलिंग होगा वो काफी बढ़ जाएगा। कहने का मतलब है कि सपोज that Tamil Nadu या आंध्र प्रदेश में हुआ तो वहां से सामान का आने जाने का जो टाइम होता है वो काफी लग जाएगा। तो एज अ रिजल्ट ये होगा कि अगर किसी भी तरीके से हमारे आर्मी को टाइम पे इक्विपमेंट्स नहीं मिलेंगे तो चांसेस काफी हाई हो जाता है कि हमारा जो पोजीशन जो हम लोगों ने गेन किया था उसको हम लूज कर लेंगे। और अगर इस चीज को अगर आप भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो हमें ये समझ में आता है कि ये काफी एक स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर आप डिफेंस एनालिस्ट या मिलिट्री वेटरन्स को पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि रियल वॉर में एक अच्छा डिफेंस सिस्टम नो डाउट आपको बहुत हेल्प पहुंचाता है, लेकिन साथ में अगर आपके पास थोड़े से कम एडवांस डिफेंस सिस्टम भी रहे, लेकिन अगर आपके पास उस चीज को अच्छे से ऑपरेट करना आता है और वो चीज अगर फुल्ली फंक्शनल है तो आप दुश्मन के ऊपर एक काफी अच्छा मोमेंटम गेन कर लेते हैं। और उसके बाद भारत जैसा देश जिसके पास इतना क्षमता है, अगर वो अपने स्किल डेवलपमेंट के ऊपर फोकस नहीं करता है और वो किसी भी तरीके से अगर अलग-अलग देशों के इंजीनियर्स के ऊपर डिपेंड रहता है मेंटेनेंस और Repair के लिए, तो ये भी कहीं ना कहीं हमारे इंटेंशन के ऊपर सवाल है। नो डाउट कि हम बीते कुछ सालों में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने make in India और इंडिजियस प्रोडक्शन के ऊपर काफी फोकस किया है, लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि जो अनाउंसमेंट होता है वो सिर्फ कागजों तक ही सीमित रह जाता है। कितनी बार ऐसा होता है कि सामने वाला देश आपके साथ टेक्नोलॉजी को ट्रांसफर नहीं करना चाहता है और वो ये कोशिश करता है कि जितने जो सपोर्टिंग स्टाफ रहे वो उसी देश के सपोर्टिंग स्टाफ रहे, लेकिन साथ में ये हमारे ऊपर भी डिपेंड करता है कि सामने वाले देश को हम किस तरीके से कन्विंस करें और भारत में हम सर्विसिंग या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को एस्टैब्लिश करें ताकि हमें एक मौका मिले जहां पे हमारे जो लोग हैं उनको इतने कॉम्प्लिकेटेड और एडवांस सिस्टम के ऊपर काम करने का मौका मिले। अगर हम चाइना को बहुत ही बखूबी अगर हम एनालाइज करेंगे तो हमें मालूम पड़ेगा कि इनिशियल डेज में चाइना ने बहुत सारे कंपनीज को अपने देश में इनवाइट किया था मैन्युफैक्चरिंग के लिए और उसके बदले में चाइना उनको चीप लेबर दिया करता था। कुछ सालों के बाद ऐसा हुआ कि चीप लेबर के नाम पे चाइना ने उन सब मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को बहुत ही अच्छे तरीके से एनालाइज किया, रीड किया और आज हम देख सकते हैं कि चाइना एक ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब है जो कि डायरेक्टली यूएस को चैलेंज करता है और यूएस बहुत हद तक चाइना के सामने डिफेंसिव साबित होता है। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि हमारे पास बहुत ही बेहतरीन मौका है जहां पे हम डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को सिर्फ उनके सर्विसिंग यूनिट को भारत में किसी भी तरीके से अगर हम सेटअप करते हैं तो उस यूनिट से भी हम काफी अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं और साथ में हमें एक्सपीरियंस भी काफी गेन होगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.